स्वागत है मित्रों। आज के वीडियो में बात करेंगे डिफरेंशिएशन के बारे में। ये डिफरेंशिएशन टॉपिक में मेरा दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में मैंने बात किया था डिफरेंशिएशन बाय फर्स्ट प्रिंसिपल, जो कि एक फंडामेंटल आइडिया होता है उसके बारे में। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जो इम्पॉर्टेंट रिजल्ट हैं डिफरेंशिएशन से रिलेटेड उसके बारे में, और कुछ बेसिक रूल्स जो डिफरेंशिएशन के हैं और कैसे हम चेन रूल का यूज करते हैं और और जो बेसिक रूल्स हैं डिफरेंशिएशन के उसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा logarithmic differentiation के बारे में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो डिफरेंशिएशन में सबसे इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट है वो ये है कि आपको ये सारे रिजल्ट्स याद रखने होंगे, क्योंकि अगर आपको फार्मूला याद नहीं है तो इसका कोई भी पर्पस सॉल्व नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने एक लिस्ट आपके लिए रख दिया हुआ है, आप ऑलरेडी देख सकते हैं। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके ये सारे फार्मूला को कॉपी कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो भी आपके लिए उचित हो। जैसे कि x to the power n का होता है n x to the power n minus one, उसके बाद e to the power x का derivative e to the power x है, a to the power x का a to the power x l n a है, लॉग जो कि बेस ई पे होता है। उसी तरह से बाकी रिजल्ट भी आप देख सकते हैं, जैसे कि अगर कोई कांस्टेंट फंक्शन है तो उसका डिफरेंशिएशन जीरो होता है। अगर मुझे tan इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन निकालना है तो वो one by one plus x square होता है। तो यूजुअली जब आप कोई भी फार्मूला याद करते हैं तो प्रोसेस ये होता है कि आप बार बार प्रॉब्लम्स में उन रिजल्ट्स को यूज करेंगे तो आपको अपने आप याद हो जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक लिस्ट बना लें, आप एक पेज पे इन साल, सारे फार्मूला को एक साथ लिख लें और जब आप प्रॉब्लम सॉल्व करें तो जब भी आपको लगे कि आप उसको याद नहीं कर पा रहे हैं तो आप उस लिस्ट से देख के उसको यूज करें तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ हो गई ये फॉर्मूला। उसके बाद कुछ बेसिक रिजल्ट्स है जो आपको आने चाहिए। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास दो फंक्शन है डी बाई डी एक्स, और हमें एक फंक्शन है साइन एक्स और दूसरा फंक्शन है मान लीजिए एक्स स्क्वायर। तो अगर इसे हमें डिफ्रेंशिएट करना है तो हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे अलग अलग, मतलब हम d by d x of sine x लिख सकते हैं और plus d by d x of x square लिख सकते हैं। तो ये जो हमारा पहला रूल है वो यही बता रहा है कि d by d x of f, f of f, f एक पहला फंक्शन है, जी एक दूसरा फंक्शन है, तो हम d f by d x और plus d g by d x लिख सकते हैं। उसी तरह से अगर बीच में माइनस हो तो हम d f by d x minus d g by d x लिख सकते हैं। ठीक है, जो दूसरा रूल है वो है कि अगर कोई फंक्शन है मान लीजिए और उसमें एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई है, जैसे मैं आप से लिखूं, यहाँ पे लिखूं three into sine square x, तो अगर इसे हमें डिफ्रेंशिएट करना है तो कांस्टेंट को हम बाहर ले लेते हैं डिफ्रेंशिएशन के और हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं d by d x of sine square x. तो कांस्टेंट जो है वो डिफरेंशियल कॉफिशिएंट या डेरिवेटिव ऑपरेटर के बाहर आ जाता है।
ये जो रिजल्ट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसको हम प्रोडक्ट रूल और इसको हमने बोल्ड में इसलिए लिखा हुआ है। और ये कुछ लोग यूवी फॉर्मूला के तौर पे भी इसको याद रखते हैं। जैसे अगर हमें बोला गया हो कि d by d x of x sine x निकालिए, तो इसमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि यहाँ पे दो फंक्शन है, एक पहला फंक्शन है x और दूसरा फंक्शन है साइन x। तो यहाँ पे हमें प्रोडक्ट रूल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। प्रोडक्ट रूल क्या बोलता है कि आप सबसे पहले पहला फंक्शन लिखिए, उसके बाद आप दूसरे फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करिए, ठीक है, और फिर प्लस लिखिए दूसरा फंक्शन, सेकंड फंक्शन, और फिर आपको डिफ्रेंशिएट करना है पहले फंक्शन को। तो यही रूल यहाँ पे है कि आप अगर दो फंक्शन है f और g और उसका प्रोडक्ट आप लिख रहे हैं तो d by d x of f g जो है वो f यानी कि first function differentiation of second function plus second function differentiation of first function. तो इस तरह से ये रिजल्ट आप यूज करते हैं। जो नेक्स्ट रिजल्ट है उसमें बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, तो आप इसको ध्यान से समझिएगा। इसको कोसेंट रूल या कुछ लोग यू वाई वी फार्मूला के तौर पे भी जानते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग एक्चुअली you know terminology use करते हैं, तो जो भी आपको uh, सहूलियत लगे आप कर सकते हैं। तो जैसे कि ये क्या बोल रहा है कि हमारे पास मान लो डी बाई डी एक्स है और हमें निकालना है डिफ्रेंशिएशन जैसे x square by log x का। तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे एक अल्जेब्राइक फंक्शन है, ये पहला फंक्शन है, और दूसरा फंक्शन है हमारा लॉग एक्स, ठीक है। तो ये x square by log x है। तो इसको हम कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं? इसको डिफ्रेंशिएट करने का रूल ये है कि आप पहले डेनोमिनेटर को लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे एफ बाई जी है तो पहले जी को लेना है, डेनोमिनेटर को लेना है, तो हमने डेनोमिनेटर को ले लिया लॉग एक्स। उसके बाद क्या लिखना है, उसके बाद हमें लिखना है d by d x of what, of function in the numerator. तो न्यूमरेटर में हमारा यहाँ पे क्या है, माइनस सॉरी एक्स स्क्वायर है। फिर हम लिखते हैं न्यूमरेटर, यानी कि जो हमारा फंक्शन न्यूमरेटर में है वो एक्स स्क्वायर लिखते हैं। फिर d by d x of कौन सा फंक्शन, जो कि डेनोमिनेटर में है, डेनोमिनेटर में यहाँ पे क्या है, डेनोमिनेटर में है यहाँ पे लॉग एक्स, और पूरे को हम फिर डिवाइड करते हैं डिनोमिनेटर के स्क्वायर से, यानी कि लॉग एक्स के स्क्वायर से। तो ये फार्मूला कोसेंट रूल या U by V, U by V rule के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे इस बात को ध्यान में रखना है कि जो डिनोमिनेटर में फंक्शन है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, जो कि कॉमन सेंस भी है, और मुझे लगता है कि अगर आप डिफरेंशिएशन पढ़ रहे हैं तो ये बात आपको क्लियर भी होगी, ठीक है। इन सारे रिजल्ट्स के ऊपर हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी करने वाले हैं, तो मैं यहाँ पे डिटेल नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे केवल जो है आपको जो रिजल्ट्स हैं उसको समझाने के लिए एग्जाम्पल्स ले रहा हूँ, ठीक है। अब जो नेक्स्ट रूल है चेन रूल, तो चेन रूल जो है वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे इस पेज के ऊपर तो डिफ्रेंसिएशन के ज़्यादा रूल्स नहीं हैं, यही सारे रूल्स हैं। बाकी जो अलग-अलग टाइप्स हैं वो आ, मैं अगले वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो दूसरा रूल है कि चेन रूल। तो चेन रूल को कैसे समझना है, जैसे कि मान लो मैं एक फंक्शन लिखता हूँ, एक फंक्शन लिखता हूँ इस तरह से, जैसे एक फ़ंक्शन है हमारा एफ़ ऑफ़ एक्स और इसको मैं लिख देता हूँ sine of suppose cos x square, ठीक है। तो इस तरह के फ़ंक्शन को कंपोजिट फ़ंक्शन बोला जाता है, क्योंकि आप इसको देखें तो कुछ लोग इसको समझ पा रहे होंगे कि साइन एक्स एक फंक्शन, साइन एक फ़ंक्शन है, कॉस दूसरा फ़ंक्शन है और तीसरा फ़ंक्शन है एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे एक्चुअली तीन अलग अलग फ़ंक्शन है। आप हम मैं इसको ऐसे समझाता हूँ, जैसे मान ले मान लो मैं लेता हूँ जी ऑफ एक्स जो है वो है हमारा एक्स स्क्वायर, ठीक है। मान लो मैं लेता हूँ एच ऑफ एक्स, वो है मैं हमारा कॉस एक्स, और फिर मैं ले लेता हूँ मान लो क्यू ऑफ एक्स, वो मैं ले लेता हूँ साइन एक्स, ठीक है। तो अगर आप इस फ़ंक्शन को देखें तो आप इसको कैसे देख सकते हैं। सबसे पहले मैं ले लेता हूँ क्यू, उसके बाद मैं लिख देता हूँ फंक्शन एफ, नॉट एफ, उसके बाद मैं लिख लेता हूँ फंक्शन एच। मैं आपको कंपोजिट फंक्शन समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर मैं लिख लेता हूँ फंक्शन एच और फिर मैं लिख लेता हूँ फंक्शन जी और उसके ऊपर मैं आ, ये ब्रैकेट मतलब जी ऑफ एक्स लेता हूँ, फिर जी ऑफ एक्स का एच ऑफ एक्स लेता हूँ और फिर h of g of x का मैं q of this whole thing लेता हूँ। तो कहने का मतलब क्या है, इसको आप ध्यान से समझिए। जैसे कि मान लो मुझे इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है q of h of g of x, ठीक है। तो इस तरह के फंक्शन को हम कंपोजिट फंक्शन बोलते हैं। तो सबसे पहले हमें जी ऑफ एक्स लेना है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, क्यू, और फिर लिखेंगे एच, और जी ऑफ एक्स क्या है, वो है एक्स स्क्वायर। अब अगले स्टेप में क्या लेना है, एच ऑफ एक्स है कॉस एक्स, तो एच ऑफ एक्स स्क्वायर क्या होगा, वो होगा कॉस एक्स स्क्वायर, और फिर क्यू ऑफ एक्स है साइन एक्स, पर यहाँ पे एक्स है तो ये साइन एक्स है, पर यहाँ पे क्यू के साथ कॉस एक्स स्क्वायर है तो ये कितना होगा, ये साइन के साथ क्या आएगा, साइन के साथ आएगा कॉस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो function basically f of x था वो तीन फंक्शंस का कंपोजिशन था। तो जब कंपोजिट फंक्शन होता है तो हम चेन रूल का इस्तेमाल करते हैं। इसको हम एक सिंपल रिजल्ट से समझते हैं। जैसे मान लो हमें साइन एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है, d by d x of sine x square हमें निकालना है। तो साइन फंक्शन हमें पता है कि आ, मैं जानता हूं कि d by d x of sine x जो है वो कॉस एक्स के बराबर होता है, ठीक है। तो मैं ये रिजल्ट जानता हूं कि अगर साइन एक्स है तो उसको एक्स के रिस्पेक्ट में अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो मुझे कॉस एक्स आएगा, पर यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर है तो अगर ये साइन एक्स स्क्वायर है तो मुझे इसको पहले क्या करना पड़ेगा, मुझे पहले इसको एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो d by d x of d by d x square of sine x square लिखना पड़ेगा।
पर बेसिकली जो प्रॉब्लम के अंदर था वो ये पूछा गया था कि आप इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए। तो यहाँ पे हमने चेन रूल इस्तेमाल करना है और फिर हमें एक्स स्क्वायर को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो चेन रूल क्या बोल रहा है, आप ध्यान से समझिए कि अगर y एक फंक्शन है u का और u एक फंक्शन है x का, और अगर आपको y को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है तो पहले y को u के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, क्योंकि y x का फंक्शन नहीं है, y u का फंक्शन है। तो y को किसके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, u के रिस्पेक्ट में। और फिर u किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है, तो u को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। आपको ये चीज़ें एग्जाम्पल्स की मदद से और ज़्यादा क्लियर होंगी, ठीक है। तो आइए हम कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। सबसे पहले ये एग्जाम्पल्स के पहले मैं कुछ कुछ बेसिक रिजल्ट्स प्रॉब्लम्स ले लेता हूँ, इसके ऊपर आता हूँ। जैसे कि मान लो मैंने पहला प्रॉब्लम लिया कि d by d x of आप निकालिए साइन टू एक्स, तो ये क्या होगा, साइन टू एक्स को डिफ्रेंशिएट हम किसके रिस्पेक्ट में कर सकते हैं, हम साइन टू एक्स को हम टू एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो पहले हमें निकलना पड़ेगा d by d two x of sine two x और फिर d by d x of two x निकालना पड़ेगा। तो ये क्या हो गया, हमें पता है कि जो फॉर्मूला होता है वो होता है d by d x of sine x, वो कॉस एक्स के बराबर होता है। तो साइन टू एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होगा टू एक्स के रिस्पेक्ट में, साइन एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में कॉस एक्स है, तो साइन टू एक्स का टू एक्स के रिस्पेक्ट में कितना होगा, कॉस टू एक्स होगा। और d by d x of two x कैसे निकालेंगे, तो हमने जो रिजल्ट पढ़ा है कि अगर किसी टर्म में कांस्टेंट मल्टीप्लाई है तो कांस्टेंट तो बाहर आ जाएगा डिफ्रेंसिएशन के, और d by d x of क्या बचेगा, एक्स बचेगा। तो d by d x of x पे हम कौन सा रिजल्ट लगाएंगे, मुझे पता है कि d by d x of x to the power n होता है n x to the power n minus one. तो यहाँ पे n की जगह पे क्या है, यहाँ पे n की जगह पे है वन, तो हम इसको लिखेंगे one x to the power one minus one यानी कि वन और x to the power zero यानी कि ये वन हो जाएगा। तो ये d by d x of x क्या होगा, वन होगा। तो ये आंसर हो गया टू कॉस टू एक्स। जो लोग डिफ्रेंसिएशन को जानते होंगे वो सोचते होंगे कि इतना ज़्यादा चीज़ें लिखने की क्या ज़रूरत है, इसको तो क्लियरली हम देख सकते हैं कि ये टू कॉस टू एक्स होगा। मेरा पर्पस ये था कि चूंकि मैं अभी इसको बेसिक तरीके से मैं ये मान के एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि आपको डिफ्रेंसिएशन का कुछ भी आइडिया नहीं है, तो इसलिए मैंने इसको सारे चीज़ों को डिटेल में लिखा, ठीक है। अदरवाइज ये आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते थे आंसर भी। तो जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप इसको डायरेक्ट लिखने में केपेबल हो पाएंगे, ठीक है। तो एक चीज़ मैं बस यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे एक चीज़ हमने ऑब्जर्वेशन में नोट किया कि साइन एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो हमें फार्मूला के तौर पे पता है कॉस एक्स होता है। आप देख लीजिए यहाँ पे लिखा गया होगा कि d by d x of sine x, अगर साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन है वो कॉस एक्स होता है। तो साइन टू एक्स का करना है तो हम इसको सिंपल लिख देंगे कॉस टू एक्स और एक्स का जो कॉफिशियंट है उसको हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक लाइन में जो आंसर आ जाएगा वो टू कॉस टू एक्स आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब इन सारे प्रॉब्लम्स को एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो जो पहला प्रॉब्लम है वो हमें इन सारे प्रॉब्लम्स में हमें डिफ्रेंशिएट करना है। तो हम सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं और सबको x के रेस्पेक्ट में करना है। तो d by d x of sine x square plus five निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, हम लिखेंगे डी बाई, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है तो पहले हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा एक्स स्क्वायर प्लस फाइव के रिस्पेक्ट में, किसको, sine x square plus five को। यहाँ पे क्या आइडिया है, आइडिया ये है कि साइन एक्स को हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, पर यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है तो उसको हम एक्स स्क्वायर प्लस फाइव के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। फिर एक्स स्क्वायर प्लस फाइव को हम करेंगे डिफ्रेंशिएट एक्स के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो sine x square plus five का डिफ्रेंशिएशन होगा cos x square plus five. ठीक है, और नेक्स्ट है हमारा, तो यहाँ पे हम ये रूल यूज़ करेंगे, यहाँ पे दो फंक्शन का सम है, एक है एक्स स्क्वायर और दूसरा है फाइव, तो इसको हम लिख सकते हैं d by d x of x square plus d by d x of five. ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा cos x square plus five as such copy हो गया। अब एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करने के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला है वो है d by d x of x to the power n, तो उसको हम लिख सकते हैं n x to the power n minus one. तो यानी कि ये आ जाएगा टू और एक्स का पावर वन कम हो जाएगा तो two x to the power one, जिसको हम टू एक्स लिखते हैं। और कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है, यहाँ पे आपको लिखा भी होगा कि अगर कोई कांस्टेंट टर्म है तो उसको अगर आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ पे उसको जीरो आएगा, तो ये प्लस जीरो हो गया। तो जो फाइनल हमारा आंसर आ गया वो आ गया two x cos x square plus five. तो ये हमने यहाँ पे चेन रूल का इस्तेमाल किया पहले स्टेप में, और उसके बाद हमने सम रूल का इस्तेमाल किया कि d by d x of x square plus five को हमने एक्स स्क्वायर और प्लस फाइव में अलग अलग सेपरेट कर दिया। ठीक है, तो आइए बाकी के प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो जो हमारा दूसरा प्रॉब्लम है उसमें हमें d by d x of cos of sine x निकालना है।
मैं डिटेल में लिख रहा हूँ, मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप पहली बार ये डिफ्रेंसिएशन सीख रहे होंगे। तो हमें कॉस ऑफ साइन एक्स निकालना है, यानी कि हमें पहले आ, मैं जानता हूँ कि कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स होता है, पर यहाँ पे कॉस ऑफ साइन एक्स है तो मुझे पहले इसको साइन एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ d by d x of sine x, ठीक है। D by d of sine x किसका, कॉस ऑफ साइन एक्स का, ठीक है। और फिर हमें d by d x of किसका निकालना है, साइन एक्स निकालना है। चेन रूल, इसी को हम बोलते हैं चेन रूल। ये कॉम्पोजिट फंक्शन है, पहले x का साइन एक्स और फिर कॉस ऑफ साइन एक्स। तो पहले हम कॉस ऑफ साइन एक्स को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, साइन एक्स के रिस्पेक्ट में, और फिर साइन एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में। कॉस का डिफ्रेंसिएशन मुझे पता है, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है साइन एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा सॉरी माइनस साइन एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा minus sine of sine x, ठीक है। और साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है कॉस एक्स, तो मैं लिखूंगा d by d x of sine x is equal to cos x. तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगर आप इसको देखें तो इसमें भी क्या है कि आप साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट करना जानते हैं, पर आप ये ए एक्स प्लस बी है, तो पहले आपको इसको ए एक्स प्लस बी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। ए एक्स प्लस बी किसका डिफ्रेंशिएट करना है, sine A x plus B को करना है। फिर हमें ए एक्स प्लस बी को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो साइन का डिफ्रेंशिएशन होता है cos of A x plus B, और यहाँ पे ए एक्स प्लस बी है तो यहाँ पे दो फंक्शन का सम है, एक ए एक्स है और दूसरा बी है। ए और बी कांस्टेंट है, तो यहाँ पे हम अगर इसको लिख सकते हैं d by d x of A x, और फिर हम लिख सकते हैं d by d x of b. तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से हमें मिलेगा cos of A x plus B, और d by d x of A x को कैसे लिखेंगे, ए कांस्टेंट है तो बाहर आ गया, d by d x of x जो कि वन के बराबर हो जाएगा। अब आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पे हम x to the power n वाला रूल यूज करेंगे, पर d x by d x वैसे भी आप ध्यान में रखें कि वन के बराबर हो जाएगा, और d by d x of a constant वो जीरो के बराबर हो जाएगा। तो फाइनल जो आंसर आया वो आया a cos A x plus B. तो आपने एक यहाँ पे पैटर्न नोट किया, जो लोग डिफ्रेंसिएशन करने में महारत हासिल कर लेते हैं वो डायरेक्ट यहाँ पे लिखते थे कि साइन का हो जाएगा cos A x plus B, और यहाँ पे ए एक्स प्लस बी है तो एक्स का एक फंक्शन है, लीनियर फंक्शन है, तो जो एक्स का कॉफिशिएंट है वो बाहर में मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, धीरे धीरे आप पैटर्न भी पकड़ते चलिए। जैसे मैं बोलना चाह रहा हूँ कि मान लो आपको लिखना है d by d x of साइन सेवन एक्स, तो आप क्या इसको लिखोगे, साइन का डिफरेंशिएशन होता है कॉस, तो साइन सेवन एक्स का तो कॉस सेवन एक्स हो गया, और यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट क्या है सेवन, तो आप इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर दो। मान लो ये होता sine seven x plus five और उसका आपने निकालना है डी बाई डी एक्स, ठीक है। तो ये सेवन एक्स प्लस फाइव है, तो साइन का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है cos of seven x plus five, ठीक है। और सेवन एक्स प्लस फाइव को अगर आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट सेवन है, तो ये सेवन से यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। सिंपल है, मतलब जो पैटर्न है वो आप यहाँ पे समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अब अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं। यहाँ पे हमें फिर से चेन रूल का इस्तेमाल करना पड़ेगा, मैं डिटेल में लिख रहा हूँ। तो पहले हमारा सेक है, तो सेक को किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, tan of under root x. तो मैं इसको लिखता हूँ d of d of tan of under root x, और किसका डिफ्रेंशिएट करना है, sec of tan of under root x, ठीक है। ये हो गया पहला चेन, चेन का पहला जो है लिंक। अब हमने tan अंडर रूट एक्स है, पर अल्टीमेटली हमें एक्स के रिस्पेक्ट में करना है, तो हमें d of tan under root x को आ, करना है, और tan x का डिफ्रेंशिएशन हम जानते हैं, तो पहले हम इसको अंडर रूट एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे। हमें tan x का डिफ्रेंशिएशन पता है, पर किसके रिस्पेक्ट में पता है, जो हमारा फॉर्मूला है वो हमारा फॉर्मूला क्या है कि अगर आप d by d x of tan x निकालोगे, यहाँ पे दिखा हुआ है कि tan x का किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में, मतलब ये फॉर्मूला यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप इस बात को समझ पाए होंगे कि ताकि सब कुछ एक पेज पे आ जाए, मैंने डिटेल में नहीं लिखा है, केवल tan x का सेक स्क्वायर लिख दिया है, पर बेसिकली यहाँ पे सारे रिजल्ट्स के अंदर जो हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं वो विथ रिस्पेक्ट टू x कर रहे हैं, ठीक है। तो tan का हमें डिफ्रेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, हमें tan का डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे tan अंडर रूट एक्स का अंडर रूट एक्स के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, और फिर ये अंडर रूट एक्स को हमें x के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, ठीक है। अब हमें फॉर्मूला ध्यान रखना चाहिए, सेक का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है d by d x of sec x. तो जो फॉर्मूला है वो है सेक एक्स का फॉर्मूला है sec x into tan x, ठीक है। तो इसके बदले हमें यहाँ पे क्या निकला पड़ेगा, ये पूरा जो x के जगह पे है पूरा का पूरा ब्रैकेट है, तो ये हो जाएगा सेक ऑफ एक्स के जगह पे है हमारा tan under root x and tan of tan under root x. ये हमें मिला पहले वाले एक्सप्रेशन से। फिर हमें जो दूसरा रिजल्ट यूज करना है, मैं यहाँ पे दूसरे कलर से लिख देता हूँ।
जो दूसरा हमें रिजल्ट यूज करना है वो लिखना है d by d x of tan x. तो d by d x of tan x होता है वो होता है सेक स्क्वायर एक्स के बराबर। तो यहाँ पे tan x का जो डिफ्रेंसिएशन होगा वो हो जाएगा सेक स्क्वायर के टर्म में, वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा sec square under root x. तो ये वाले से हमें ये वाला मिला, ये वाले से हमें ये वाला मिला, और d by d x of under root x है। अब आप सोच रहे होंगे कि अंडर रूट एक्स का हमारे पास कोई रिजल्ट नहीं है, पर हमारे पास एक रिजल्ट है जो कि फंडामेंटल है, वो है d by d x of x to the power n. तो इसको हम लिखते हैं n x to the power n minus one, और हमें यहाँ पे निकालना है d by d x of under root x. तो अंडर रूट एक्स क्या है, x to the power one by two है। तो n की जगह पे वन बाई टू आया और x की जगह पे x के पावर में one by two minus one, यानी कि वन बाई टू और x के पावर में माइनस वन बाई टू, यानी कि वन बाई टू और one by x to the power one by two, यानी कि one by two under root x. तो अब आगे से हम इतना डिटेल में नहीं लिखेंगे, हम जस्ट याद रखेंगे इसको भी एज ए फॉर्मूला या रिजल्ट कि d by d x of square root of x is one by two square root of x. तो इसको आप याद रखिए, ठीक है। ये जो रिजल्ट है उसको आप याद रखिए क्योंकि ये काफ़ी फ्रीक्वेंट रिजल्ट है और तो आपको इसको याद रखना चाहिए। तो यहाँ पे मैं अब आगे इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, one by two under root x. तो ये जो प्रोसेस है इसमें हम चेन रूल का इस्तेमाल कर रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखते हैं। तो अभी तक हमने चेन रूल का इस्तेमाल किया, सम रूल का इस्तेमाल किया, पर इस जो इस वाले प्रॉब्लम में यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि दो फंक्शन है, एक साइन और दूसरा कॉस, और यहाँ पे एक न्यूमरेटर में है और दूसरा डिनोमिनेटर में है। तो मैंने जब आपको एक्सप्लेन किया था कि एफ बाई जी फॉर्मूला आपको एक्सप्लेन किया था, इसमें क्या लिखना होता है, पहले डिनोमिनेटर लिखना पड़ता है, फिर न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है, फिर न्यूमरेटर लिखना पड़ता है, फिर डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। I hope कि मैं आ, आपको ठीक बोल रहा हूँ, हो सकता है कई बार टंग स्लिप ऑफ टंग हो जाता है। यहाँ पे मैं ये बोलना चाह रहा था कि पहले डिनोमिनेटर लिखते हैं जी, फिर न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर माइनस न्यूमरेटर एफ और फिर डिनोमिनेटर को। याद मैं कैसे रखता हूँ, मैं जी स्क्वायर नीचे हमें लिखना है तो यहाँ पे जी से शुरू करना है और बीच में माइनस आना है। तो मतलब क्या हुआ कि जैसे कि अगर इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना है तो हमें Cos c x plus d denominator हमने पहले लिया, ठीक है? और d by D x हमें क्या करना है? D by D x हमें निकालना है sine of a x plus b. फिर हमें लिखना है माइनस न्यूमरेटर यानी कि sine of a x plus b. और फिर हमें डिफ्रेंशिएट करना है किसको? डेनोमिनेटर को, cos of c x plus d. और धीरे धीरे जैसे जैसे आप आ, आगे बढ़ेंगे आपको ये मैच्योरिटी आते जानी चाहिए कि कुछ रिजल्ट्स आप डायरेक्ट लिखना सीख जाएं, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वायर करना है तो cos square c x plus d आ जाएगा। अब देखिए साइन, अब यहाँ पे चेन रूल का इस्तेमाल करना है, पर मैं अब इस बार डिटेल नहीं लिखूंगा, इस बार डायरेक्ट लिखूंगा। तो cos of c x plus d तो एज सच आ गया। डेरिवेटिव ऑफ साइन क्या होता है? डेरिवेटिव ऑफ साइन होता है कॉस, तो sine of a x plus b क्या हो जाएगा? Cos of a x plus b हो जाएगा। और अगले स्टेप में आप ए एक्स प्लस बी को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो आपने जैसा पहले देखा था इस वाले प्रॉब्लम में कि जब आप sine of a x plus b को कर रहे हैं तो cos of a x plus b आ रहा है और इसमें x का जो कोफिशिएंट है वो बाहर में मल्टीप्लाई हो जा रहा है। तो यहाँ पे भी सेम होगा, यहाँ पे जो x का कोफिशिएंट है वही हमने इसके बाहर मल्टीप्लाई करना है, तो मैं इसको शुरू में ही यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस। और फिर यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें लिखना है माइनस, ठीक है, और sine of a x plus b, तो sine of a x plus b तो ऐसे हो गया sine of a x plus b. Cos का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन, तो एक माइनस आएगा और यहाँ पे ऑलरेडी माइनस है तो ये प्लस बन जाएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा sine of c x plus d. और जैसा कि आपको मैंने बताया कि जो x का कॉफिशिएंट है यहाँ पे cos of c x plus d है, तो उसका तो sine of c x plus d हो गया, और सी एक्स प्लस डी में x का कॉफिशिएंट c है तो यहाँ पे आपको c से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और पूरे जो क्वांटिटी है उसको आपको डिवाइड करना होगा। किससे डिवाइड करना पड़ेगा? उसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा cos square c x plus d से। तो ये आपका रिजल्ट हो गया। आप चाहें तो इसको और बेहतर तरीके से लिख सकते हैं या ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। खासकर जब आप एमसीक्यू प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हैं तो आपको देखना पड़ता है कि आंसर किस फॉर्म में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब जो हमारा ये रिजल्ट है इसके अंदर दो फंक्शन है, एक है कॉस ऑफ एक्स क्यूब और दूसरा है sine square of x to the power five. तो सबसे हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे पहले प्रोडक्ट रूल का यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने कोसेंट रूल का यूज किया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें प्रोडक्ट रूल, प्रोडक्ट रूल क्या होता है आपको अगर याद ना हो तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। प्रोडक्ट रूल होता है d by d x of f into g is equal to f d by d x of g plus g d by d x of f. ये प्रोडक्ट रूल होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे cos x cube first function और हमें डिफ्रेंशिएट किसको करना है? D by d x of sine square x to the power five और प्लस सेकेंड फ़ंक्शन यानी कि sine square x to the power five और हमें क्या लिखना है? D by d x of cos x cube. ठीक है, यहाँ पे इसको आपको अलग रखिए। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है? नेक्स्ट स्टेप के अंदर हमें sine square x to the power five को डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहाँ पे हमें चेन रूल लगाना पड़ेगा। अब आप एक चीज़ समझ पा रहे होंगे कि अगर आप शुरू में करते हैं तो आपको हो सकता है कि सारे स्टेप्स लिखने पड़ें, जो कि कन्फ्यूज़न को अवॉइड करने के लिए ज़रूरी भी हैं। पर जैसे जैसे आपके अंदर मैथमेटिकल मैच्योरिटी बढ़ती है, या आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप कुछ स्टेप्स जो हैं मेंटली भी कर पाएँ। तो यहाँ पे क्या है, मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ पे मैं सबसे पहले लिख देता हूँ कॉस ऑफ़ एक्स क्यूब, ठीक है, और यहाँ पे साइन स्क्वायर है। इसमें बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, आप इसको समझिए। मैं आपसे पूछूँ कि आप निकालिए d by d x of sine square x, तो इसमें बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, वो लिख देंगे कॉस स्क्वायर एक्स, जो कि गलत है। क्यों गलत है? बच्चे ये सोच के करेंगे कि sir d by d x of sine x होता है कॉस एक्स, तो d by d x of sine square x हो गया कॉस स्क्वायर एक्स, पर ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि साइन एक्स एक फ़ंक्शन है, साइन स्क्वायर एक्स दूसरा फ़ंक्शन है। यहाँ पे आपको साइन स्क्वायर एक्स को देखना पड़ेगा साइन एक्स स्क्वायर के तौर पे, ठीक है। तो अगर आपको डी बाई डी एक्स, तो ये दोनों चीज़ें पहले तो आप ये समझ लीजिए कि ये बराबर है। आ, तो d by d x of sine square x निकालने का मतलब कि आप d by d x of sine x whole square निकाल रहे हैं। और आपको ये रिजल्ट भी पता है कि d by d x of x square होता है वो, और x to the power n अगर बोले तो होता है n x to the power n minus one. तो अगर x to the power n है तो आप उसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, पर यहाँ पे sine x to the power n है तो उसको किसके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, उसको पहले आपको साइन x के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा। तो ये d by d x of sine square x को आपको ऐसे लिखना पड़ेगा d by d of sine x, और फिर आपको लिखना पड़ेगा साइन एक्स स्क्वायर, और फिर डी ऑफ़ साइन एक्स को लिखना पड़ेगा एक्स के रिस्पेक्ट में। अब ये साइन एक्स होल स्क्वायर का अगर इस फॉर्मूले से जाएँ तो n की जगह पे क्या है, टू है, x की जगह पे क्या है, साइन एक्स है, और n minus one यानी कि टू माइनस वन वन के बराबर हो गया, और d by d x of sine x किसके बराबर हो गया, कॉस एक्स के बराबर हो गया। तो ये जो फाइनल आंसर है वो है two sine x into cos x. I hope कि आप ये चीज़ समझ पा रहे होंगे।
जैसे ही जितना भी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप इस कॉन्सेप्ट में मास्टरी हासिल करते जाएंगे। तो आइए अब मेन प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं। तो हमारा जो मेन प्रॉब्लम है यहाँ पे, उसमें बोला है कि आपको sine square x to the power five है, यहाँ पे एक और कंपोजिट फंक्शन है। तो सबसे पहले आप साइन स्क्वायर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले आप इसको ऐसे लिखिए, d by d of sine x to the power five, और यहाँ पे है sine square x to the power five, ठीक है। उसके बाद फिर आपको लिखना पड़ेगा d of sine x to the power five, और ये साइन एक्स को आप डिफ्रेंशिएट करते हैं, यहाँ पे x to the power five है तो आपको इसको x to the power five के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, ठीक है। मैं डिटेल में इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, पर इतना डिटेल में आपको लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। आप जब प्रैक्टिस कर लेते हैं तो डायरेक्ट इन स्टेप्स को आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप लिख लें, ठीक है। अब अगला अगला क्या है कि x to the power five है तो फिर आपको x to the power five को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा x के रिस्पेक्ट में। मैं दोबारा बोलता हूँ, ये sine x to the power five का स्क्वायर है तो पहले साइन स्क्वायर है तो उसको हमने साइन के रिस्पेक्ट में किया, फिर sine x to the power five है तो उसको x to the power five के रिस्पेक्ट में किया, फिर x to the power five को x के रिस्पेक्ट में किया। उसी तरह से यहाँ पे है sine square x to the power five, यहाँ पे d by d x of cos x cube है, ठीक है। तो कॉस एक्स क्यूब को आप किस पहले कैसे कैसे करोगे, पहले आप कॉस एक्स क्यूब को एक्स क्यूब के रिस्पेक्ट में करोगे, ठीक है, और फिर एक्स क्यूब को आप एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे, ठीक है। अब आइए, चेन रूल हो गया, अब हम आंसर लिखते हैं। तो यहाँ से cos x cube as such आ गया, ठीक है, ब्रैकेट लिख देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। Sine square x to the power five, तो ये वाला रिजल्ट यूज करना पड़ेगा। कौन सा वाला, ये प्रॉब्लम मैं इसको बाद में नोट लिख दूंगा, ये हटा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब हमें ये वाला रिजल्ट यूज करना है, कौन सा वाला, d by d x of x s x to the power n, that is n x to the power n minus one. तो ये स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two sine x to the power five. Power one लिख सकते हैं पर कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि पावर सो यहाँ पे जो साइन का पावर है तो शुरू में मल्टीप्लाई हो जाता है और पावर एक कम हो जाता है, तो एक पावर लिखने की ज़रूरत नहीं है। Sine x to the power five का डेरिवेटिव कितना होगा, cos x to the power five होगा। तो मैं इसको ब्रैकेट्स में लिख देता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि कौन सा टर्म कहाँ से आ रहा है, ठीक है। और लास्ट वाला टर्म यहाँ से आ रहेगा five x to the power four, ठीक है, plus sine square x to the power five, ये हमारा टर्म है d by d x of cos x cube. तो ये वाले से कॉस का डिफ्रेंसिएशन कितना होता है? माइनस साइन होता है। तो यहाँ से आएगा माइनस साइन एक्स क्यूब और एक्स क्यूब का कितना होगा? एक्स क्यूब का होगा थ्री एक्स स्क्वायर। तो ऐसे इसको हम टर्म बाय टर्म जो है यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ओके, तो इसको आप पॉज करके एक बार और देख लीजिए और कोई अगर डाउट है तो आप हमसे पूछ लीजिए। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो है two cos under root x, ये मैं सॉल्व करना चाहता हूँ। तो जो हमारा नेक्स्ट प्रॉब्लम है d by d x of two under root cot x square, ठीक है। तो अब इसको आप कैसे सॉल्व करोगे? I hope कि मैंने प्रॉब्लम को सही कॉपी किया है, एक बार दोबारा देख लें। टू कॉस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो देखो सबसे पहला रूल क्या है? सबसे पहला रूल ये है कि यहाँ पे एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई है तो वो डी बाई डी एक्स के बाहर आ गया, डी बाई डी एक्स के बाहर आ गया और यहाँ पे आ गया under root cot x square. अब ये कौन सा फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा? आप यहाँ पे अंडर रूट को कैसे देखते हो? अंडर रूट को आप देखते हो पावर वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा डी बाई डी ऑफ, इस रिजल्ट्स को ध्यान में रखिए। अगर हमें x to the power n को डिफ्रेंशिएट करना है, हम किसके रिस्पेक्ट में करते हैं? X के रिस्पेक्ट में। यहाँ कॉट एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे क्या है? कॉट एक्स स्क्वायर है और उसका पावर कितना है? वन बाई टू। तो हमें किसके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा? हमें इसको करना पड़ेगा कॉट एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में, ठीक है। कॉट का पावर यहाँ पे कितना है? वन बाई टू है, तो इसको एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा। फिर हमें क्या लिखना पड़ेगा? फिर हमें कॉट एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करना है, तो हमें लिखना पड़ेगा d of cot x square. पर कॉट का जो फॉर्मूला है वो हम एक्स के लिए जानते हैं, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर के लिए नहीं जानते हैं, तो हमें एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में पहले डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, फिर एक्स स्क्वायर को हमें एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। अब डायरेक्ट फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं, तो यहाँ पे आएगा टू, वन बाई टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो गया कॉट ऑफ एक्स स्क्वायर और वन बाई टू माइन, देखो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था कि एक रिजल्ट आप डायरेक्ट भी यूज कर सकते थे कि d by d x of under root x, तो ये हो जाता one by two under root x. तो यहाँ पे आप डायरेक्ट भी लिख सकते थे, पर मैं चूँकि एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो।
तो यहाँ पे टू आ गया, वन बाई टू बाहर, one by two minus one, तो यहाँ से आ गया minus one by two. Cot x का डिफ्रेंशिएट होता ना होता है, एक फॉर्मूला होता है जो कि आप फ़र्स्ट पेज पे देखे होंगे, d by d x of cot x होता है minus cosec square x. Formula याद रखे बिना कोई भी उपाय नहीं है, तो ये होगा minus cosec square x square और फिर एक्स स्क्वायर का यहाँ से आ जाएगा टू एक्स, ठीक है। तो ये टू और टू तो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, तो ये वाला टर्म मैंने लिख दिया माइनस के साथ, तो माइनस टू एक्स, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे आ जाएगा कॉसेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और ये जो टर्म है ये डिनोमिनेटर में ले जाएँगे तो power minus one by two से प्लस वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि ये under root cot x square हो जाएगा। तो I hope कि जो डिफ्रेंशिएशन का प्रोसेस है वो आपको पता चल रहा है। तो आइए कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारा, वो यहाँ पे दिया गया है y is equal to e to the power x tan x plus x log base e x, ठीक है। uh, एक रिजल्ट आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि d by d x of log x, अगर बेस मेंशन ना हो तो यूजुअली मैं मानूँगा कि बेस ई है, ये होता है वन बाई एक्स। और जो दूसरा रिजल्ट है वो भी काफ़ी पॉपुलर है कि d by d x of log x to the base a, तो ये भी होगा one by x L N, और यहाँ पे आपको दोबारा लिख देता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, तो यहाँ पे लिख देता हूँ लॉग ई ऑफ ए, ठीक है। तो ये बेसिकली लॉग के प्रॉपर्टी के ऊपर निर्भर करता है। मैं आशा करता हूँ कि आप इस रिजल्ट्स को याद रखेंगे। यहाँ पे आपको दिया भी है, आप जैसे कि देख लीजिए कि लॉग एक्स है तो उसका वन बाई एक्स होता है, और अगर log x to the base a है तो ये one by x log e to the base a हो जाता है, ठीक है। तो ये एक रिजल्ट है, यहाँ पे मैंने शायद गड़बड़ लिख दिया, log e to the base a हो जाएगा, ठीक है। तो log e to the base a कैसे ये आएगा वो आप थोड़ा समझ लीजिए, जैसे कि कन्फ्यूजन ना हो। आपको पता होगा log of a, log of b to the base a होता है लॉग के प्रॉपर्टी से, ये होता है log of b by log of a, ठीक है, अगर हम बेस ई ले लें तो। तो यहाँ पे हमें निकालना है d by d x of log of a x, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो d by d x of, आप इसको लिख दो log of X to the base e and log of a to the base e ठीक है। तो ये आप लिख सकते हो one by log of a to the base e, ये कांस्टेंट हो गया और d by d x of log x जो है वो वन बाई एक्स के बराबर हो गया। तो अगर आप इसको ऊपर ले जाओ तो ये लॉग का प्रॉपर्टी से क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स, और जो बेस है वो चेंज हो जाएगा, तो ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो आप लॉग अगर समझते होंगे तो ये आपके लिए आ, कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं होगी, पर इन केस अगर आप नहीं भी समझते होंगे तो आप एक बार लॉग की प्रॉपर्टी को ज़रूर देख लें। पर यहाँ पे हमारा कन्फ्यूजन नहीं है, हमारे पास बेस ई है। तो d y by d x निकालना है, तो d y by d x कैसे निकालेंगे, d y by d x निकालेंगे d by d x of e to the power x into tan x plus x log x to the base e। मैं बार बार बेस नहीं बोलूँगा, लॉग एक्स डायरेक्ट बोलूँगा। अब यहाँ पे दो फंक्शन है तो दोनों का सम है, तो हमें अलग अलग करना पड़ेगा। तो मैं लिखता हूँ d by d x of e to the power x tan x, ठीक है, और plus d by d x of x log e x, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोडक्ट है, एक फंक्शन है दूसरा फंक्शन है, तो क्या रूल यूज करना पड़ेगा, प्रोडक्ट रूल। तो पहले पे अगर हम प्रोडक्ट रूल लगाएं तो आएगा e to the power x d by d x of tan x plus tan x d by d x of e to the power x, ठीक है। और दूसरे पे अगर हम प्रोडक्ट रूल लगाएं तो क्या आएगा, दूसरे पे प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो plus x d by d x of log x and plus log x d by d x of x। अब सारे के लिए हमें फॉर्मूला पता है, तो मैं फाइनल आंसर लिख रहा हूँ अब, क्योंकि ये सारे स्टैंडर्ड फॉर्म में है। तो e to the power x d by d x of tan x, ये फॉर्मूला होता है, क्या होता है, sec square x plus tan x d by d x of e to the power x क्या होता है, e to the power x plus x d by d x of log x क्या होता है, वन बाई एक्स होता है, ठीक है, और plus log x d by d x of x क्या होता है, होता है वन, ठीक है। तो वन को लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये हमारा आंसर हो गया। आप चाहें तो इसको सिंप्लीफाई करके लिख लें one plus log x and this whole thing. तो ये यहाँ पे हमने दो रूल का यूज किया, एक तो सम रूल का यूज किया और दूसरा हमने प्रोडक्ट रूल का यूज किया, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम पे चलते हैं।
मान लो यहाँ पे हमें निकालना है d y by d x, y है log x by x, e to the power x sine two x and log x to the base five. तो देखो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे बेस मेंशन नहीं है, तो बेस मेंशन नहीं है तो मैं मान के चलूँगा कि बेस ई है, ठीक है। अगर बेस मेंशन हो, होता है तो एक्सप्लिसिटली वहाँ पे आ, लिख दिया जाता है, ठीक है। तो इसलिए जब भी बेस मेंशन ना हो तो हम मान के चलेंगे कि वो क्या है, वो आपका जो है बेस ई है। तो आइए अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। इंक मुझे लगता है ये ज़्यादा बेहतर दिखता है। तो dy by D x मैं आप इस बार डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो सबसे पहले d by d x of this निकालना पड़ेगा। मैं लिख देता हूँ चाहे ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। D by d x of log x by x plus d by d x of e to the power x sine two x and plus d by d x of log five log of x to the base five. अब यहाँ पे u by we form है, यानी कि एफ बाई जी फार्मूला लगाना पड़ेगा। तो डिनोमिनेटर नीचे वाला डी एक्स, फिर d by d x of numerator मतलब ऊपर वाला, ऊपर वाले से मेरा मतलब है न्यूमरेटर ना कि ऊपर वाले से, and log x d by d x of x, और पूरे को हमें डिवाइड करना होता है एक्स स्क्वायर से, ठीक है। यहाँ पे हमने you by we लगा दिया, यहाँ पे you into we लगाना पड़ेगा। एक, एक ही प्रॉब्लम में अलग अलग फार्मूला है। तो e to the power x first function, d to the power d x of sine two x और प्लस साइन टू एक्स और d by d x of e to the power x, और प्लस यहाँ पे है log of x to the base five, और जैसा कि मैंने आपको फॉर्मूला में दिखाया था कि अगर आपका बेस चेंज हो तो हमें क्या लिखना पड़ता है कि अगर आपका log x है, ठीक है, टू the base ए, तो हम लिखते हैं one by x and log e, log e one by x, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा वो d by one by x और लॉग ई, ठीक है। तो <clears throat> अब अगले स्टेप पे क्या करना है, फॉर्मूला यूज करना है, x d by d x of log x one by x, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पे आपको बेहतर होगा आप पेज को साथ में रखें। ये फॉर्मूला होता है d by d x of log x जो है वन बाई एक्स के बराबर होता है, ठीक है। तो बेस का ध्यान में रखना है, अदरवाइज कई बार आप गलती करते हैं, इसलिए मैं बार बार आपको ऊपर नीचे होकर फॉर्मूला दिखा रहा हूँ। और minus log x d by d x of x one के बराबर हो जाएगा और यहाँ से आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस साइन टू एक्स तो साइन टू एक्स को आप चेन रूल्स की मदद से करोगे तो पहले साइन टू एक्स क्या हो जाएगा? कॉस टू एक्स हो जाएगा। और फिर टू एक्स को आपको एक्स के रिस्पेक्ट में करना होता है तो इंटू टू से मल्टीप्लाई करना होता है। आप देखे हो पीछे वाले प्रॉब्लम में। और यहाँ पे आपका आ गया साइन टू एक्स और e to the power x का e to the power x और ये आपका आ गया log of e by x ठीक है। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए, वन वन कैंसिल तो लास्ट स्टेप में मैं आंसर लिख देता हूँ, one minus log x by x square पहले से आ गया, दूसरे से इसको लिख देते हैं two e to the power x cos two x plus e to the power x sine two x और plus log e to the base five by x. तो ये आपका आंसर है। मुझे आशा है कि आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। कई बार जो जो है जब वो आंसर लिखते हैं तो वो क्या करते हैं कि यहाँ पे आपको आ, कुछ लोग ये ये वाले जो टर्म है ऐसे भी लिख सकते थे कि one by x log five. तो अगर आप बेस मतलब इस लॉगरिथमिक के प्रॉपर्टी को यूज करके आ, इसको नीचे लाना चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज आप उसको एज सच भी सोच सकते हो। तो अब हमारा आंसर है one minus log x by x square e to the power x sine two x और two x cos two x और log e to the base five by x. तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। अब एक लास्ट प्रॉब्लम है जो कि मैं इस वीडियो में करना चाहता हूँ। ये भी एक अच्छा प्रॉब्लम है, इसको भी ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि इसमें इनवर्स फंक्शन है। तो क्या होगा, मैं लिखता हूँ d by d x of y, पूरे के रिस्पेक्ट में पहले करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि अब आप डायरेक्ट लिखा जा सकता है या एक लास्ट प्रॉब्लम है तो मैं लिख देता हूँ, कोई बात नहीं। मैं इसको लिखता हूँ d of tan inverse under root one plus x square और log of tan inverse under root one plus x square. हमें फार्मूला क्या पता है? हमें फार्मूला पता है d by d x of log x, ठीक है। तो अगर यहाँ पे log x है तो हमें x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। यहाँ पे log के साथ और बेस e है तो वो कंफ्यूजन नहीं है। Tan inverse under root one plus x square, tan inverse under root one plus x square. अब हमें फार्मूला पता है d by d x of tan inverse x का, तो tan inverse के साथ जो आ रहा है उसके रिस्पेक्ट में हमें पहले करना पड़ेगा। तो मैंने हमें लिखना पड़ेगा d of Tan inverse under root one plus x square और इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा under root one plus x square के रिस्पेक्ट में, ठीक है? और फिर under root one plus x square को भी वन मैं यहाँ पे एक्स लिख देता हूँ क्योंकि पेज नहीं है तो जगह नहीं है, नहीं तो अगले स्टेप में मैं इसको दोबारा डिटेल में लिखूँगा। तो देखो, <clears throat> यहाँ से आपको क्या पता चलेगा, लॉग का तो बेसिक है वन बाई एक्स तो ये वन बाई पूरा आ जाएगा, वन बाई पूरा आ जाएगा tan inverse under root one plus x square. Tan inverse का फॉर्मूला होता है one by one plus x square, आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा one by one plus x की जगह पे क्या है, under root one plus x square है, तो ये अंडर रूट का स्क्वायर करेंगे तो ये स्क्वायर होने के बाद ये आ जाएगा। मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। अब देखो यहाँ पे d by one plus x square है, तो इसको पहले वन प्लस एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे अलग कलर यूज करता हूँ ताकि आपको ये वाले पार्ट को भी आपको चेन रूल लगाना पड़ेगा। यहाँ पे लिखना पड़ेगा d of under root one plus x square with respect to one plus x square और फिर one plus x square with respect to x, ठीक है। तो चलिए अगले स्टेप में इसको कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ से पहला आ गया one by two plus x square, दूसरे को मैंने पहले लिख दिया into one by tan inverse under root one plus x square. D by d x, अब इस इस पे हम कौन सा रिजल्ट लगाएंगे, d by d x of root x, ठीक है। तो मैंने आपको दिखाया था, मैं वो लिख के पहले आपको बता देता हूँ। मैंने आपको दिखाया था कि d by d x of under root x है, उसको हम लिख सकते हैं one by two under root x, ठीक है। तो यहाँ पे उसी तरह का है, एक्स की जगह पे है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे इसको one by two under root one plus x square. और फिर इसको करना है तो पहले वन को करना पड़ेगा तो जीरो, और फिर एक्स स्क्वायर को करना पड़ेगा तो टू एक्स। तो यहाँ पे एक्स और एक्स कैंसिल हो गया और जो लास्ट में बचा वो आपका आंसर हो गया। तो आप चाहो तो एक स्टेप में इसको और लिख के सिंप्लीफाई कर लो, सिंप्लीफाई क्या बस इसको रीअरेंज कर लो, अदरवाइज आप चाहो तो आंसर वैसे भी छोड़ सकते हो, ठीक है। तो एक चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर पता चल गया होगा कि डिफ्रेंसिएशन पे मास्टरी कैसे आप हासिल कर सकते हो। डिफ्रेंसिएशन पे मास्टरी हासिल कर सकते हो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व करके, क्योंकि इसमें बेसिकली कुछ नहीं है। <laughs> इसमें बेसिकली तीन चार रूल्स हैं। क्या तीन चार रूल्स हैं? एक तो फार्मूला याद रखना है, बिना फार्मूला के आप एक भी लाइन आगे नहीं बढ़ पाओगे, फार्मूला आप ज़रूर याद रखो। दूसरा इसमें क्या ध्यान रखना है दूसरा इसमें ध्यान रखना है कि जो रूल्स हैं कौन ये वाले सम, प्रोडक्ट, कोसेंट रूल और चेन रूल, अगर इन चार सारी चीज़ों को आप समझ गए तो डिफ्रेंसिएशन करना आपके लिए बहुत मुश्किल काम नहीं होगा। तो आशा है आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। आप इसको एक बार दोबारा देखें, अगर कोई डाउट है कमेंट से हमें बताएँ। अगली वीडियो में मैं logarithmic differentiation के बारे में बात करूंगा। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।